Welcome to Fantasy Council. Sunrisers Hyderabad versus Royal Challengers Bangalore. एक टीम जो क्वालिफाई नहीं कर पाएगी इस वाले आईपीएल में और एक टीम जो क्वालिफाई कर चुकी है ऑलमोस्ट, आप मान के चलिए। आज का मैच वैसे तो डेड रबड़ है पॉइंट्स टेबल के लिए, लेकिन ये मैच फिर भी हेल्प कर सकता है सनराइजर्स हैदराबाद की। आरसीबी के पास अब खोने के लिए कुछ नहीं है, लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं पिछले मैच की, जिसमें 100% विन रेट मार के आ गए हैं हम, जिसमें 100% प्रॉफिट कमा के आए हैं हम। अगर आपने देखी थी दिल्ली और गुजरात वाली वीडियो तो मेरी कुछ प्रिडिक्शंस ऐसी थी जिसे आपने अगर फॉलो किया है ना तो अंधा पैसा कमाया है आपने, अंधा पैसा। और जो नहीं कमा पाए वो एक बार जाके देख सकते हैं कि मैंने वीडियो में क्या-क्या प्रिडिक्शंस दी थी। शुरुआत करता हूं ऋषभ पंत और अक्षर पटेल से, जिनके बारे में मैंने आपको क्लियरली बताया था कि ये ग्रैंड लीग में अगर आपने सीवीसी नहीं बनाए तो वेस्ट हो जाओगे। साथ ही साथ फिर चाहे डेविड मिलर की प्रिडिक्शन हो या फिर हो कि रिद्धिमान शाह ठीक ठाक करके चले जाएंगे, साथ ही साथ कुलदीप यादव की प्रिडिक्शन और सबसे बड़ी प्रिडिक्शन, दिल्ली ये मैच डिफेंड करेगी। वीडियो में बता दिया कि डिफेंड होगा तो दिल्ली ही डिफेंड करेगी, और वैसा ही इस मैच में आपको देखने के लिए मिला। 3 विकेट गिरने के बाद भी मैं दिल्ली कैपिटल्स के साथ बैठा रहा, लगा रहा कि दिल्ली ही जीतेगी इस मैच को। हुआ ना एकदम बेहतरीन वाला प्रॉफिट। तो आज के मैच में क्या होगा, कौन सी टीम जीतने वाली है, टॉप के परफॉर्मर, साथ ही साथ स्मॉल लीग की टीम, ग्रैंड लीग के कैप्टन, वाइस कैप्टन, कुछ की प्लेयर्स और मैचअप्स। इस मैदान पे कौन से प्लेयर चलते हैं आरसीबी की तरफ से और हैदराबाद की तरफ से, और जब ये दोनों आपस में टकराते हैं तो कौन से प्लेयर हैं जो हेड टू हेड में अच्छा करते हैं। शुरू किया जाए, ठीक है, मैदान से शुरू करते हैं। राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम पे ये मैच होने वाला है, मतलब बेंगलोर जा रही है हैदराबाद के घर पे लड़ने के लिए। पिछला मैच जो बहुत बुरा हुआ था वो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले हम एक चीज जो सबसे इंपॉर्टेंट है हर वीडियो के लिए, हर फैंटेसी प्लेयर के लिए, अगर आप खेलते हैं फैंटेसी तो आपके लिए बेस्ट टेलीग्राम चैनल मैं आपको बताना चाहूंगा, वो है Fantasy Counsel का टेलीग्राम चैनल। अगर आपने इस चैनल को ज्वाइन कर लिया ना तो आप लाइफ टाइम प्रॉफिट में रहेंगे, पक्की गल है जी। और साथ ही साथ स्मॉल लीग की टीम एकदम फ्री, जो फाइनल टीम होती है मेरी, पर्सनल गाइडेंस एकदम मुफ्त और daily free giveaways, grand league के captain vice captain, grand league के यूनिक कॉम्बिनेशन, हर चीज कहां मिलेगी? टेलीग्राम चैनल पे। ज्वाइन कैसे करना है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाला हुआ है। साथ ही साथ इस वीडियो के जब आप कमेंट सेक्शन में जाएंगे तो आपको कमेंट्स में मिल जाएगा एक पिन कमेंट, उस पिन कमेंट में मैंने टेलीग्राम चैनल का लिंक डाला हुआ है, ज्वाइन करिए और फिर शुरुआत करिए अपनी विनिंग स्ट्रीक की, ट्रिपल एन। और साथ ही साथ आप चाहें तो मुझे ए के चौधरी जीरो एट मतलब अक्षय चौधरी को इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। आगे बढ़ा जाए, पॉइंट्स टेबल, पॉइंट्स टेबल में जहां सनराइजर्स हैदराबाद टॉप थ्री में सात में से पांच मैच जीत के दस पॉइंट कमा के प्लस नेट रन रेट के साथ चल रही है, वहीं आती है दसवें नंबर पे टेबल से एकदम नीचे से टेबल तो टॉप कर रहे हैं आरसीबी वालों, इस साल कप नाम नहीं दे तो क्या हो गया, टॉपर तो अभी भी हैं। आठ मैच में एक जीत दर्ज करके सात हार के दो पॉइंट के साथ दसवें पायदान पे बनी हुई है। पिछले मैच को दिल्ली ने जीत के नौ मैच में चार जीते दर्ज कर दी हैं और अच्छी खासी अभी भी दिल्ली के पास फाइट है। अगर अगले पांच में से दिल्ली कितने जीतने, चार, चार मैच जीत जाती है तो दिल्ली क्वालिफाई की रेस में बिल्कुल बरकरार हो जाएगी और दिल्ली के लिए और दिल्ली के फैंस वालों के लिए अच्छी खबर है। लेकिन आज का मैच सनराइजर्स हैदराबाद के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। लेकिन अब आरसीबी हो चुकी है, मैं आपको समझाता हूं एक बात समझना, आपने गलियों में पागल को घूमते हुए देखा है, जब वो पागल हो जाता है उससे सब डरते हैं, उससे कोई लड़ना नहीं चाहता। क्यों? कब किसके सिर में ईंट मार दे, कब पत्थर उठा के मार दे, नंगा आदमी पागल, वो टीम ये हो चुकी है। अब सबको आरसीबी से डरना चाहिए। आरसीबी वालों आपके लिए देखो बाहर तो हो गई है टीम, लेकिन चीयर करने के लिए अब बहुत कुछ है। क्यों? आह, बाहर तो हो ही गए, मारो काटो कत्ले आम मचाओ, ये करेगी अब आरसीबी की टीम। आज के मैच से ही आज आप देख सकते हैं, टेंशन वाली बात नहीं है, मजा बहुत आएगा। लाइक कर दिया वीडियो को, अगर लाइक कर दिया है तो टॉप टेन लकी विनर्स ऑलरेडी तीन सौ रुपए जीत चुके हैं, आपके खाते में पहुंच जाएगी तीन सौ रुपए की पेटीएम की धनराशि। साथ ही साथ अगर आप नहीं आ पाए टॉप टेन में, कोई गल नहीं वीरो, दस लकी विनर्स जिनका होता है बेस्ट कमेंट, वो कितने लेके जाते हैं, एक हजार का Paytm cash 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 cash. और तैतीस हजार तीन सौ तैतीस वो तीन लौंडे लेके जाते हैं जिनका जवाब सही होता है सिर्फ एक सवाल का। बशर्ते वीडियो को अभी के अभी लाइक कर दीजिए, अगर नहीं भी किया तो भी आप कर सकते हैं, हाई इन्वेस्टर हो लो इन्वेस्टर हो कोई दिक्कत नहीं है, हम तो साथ साथ हैं। तो लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए, इतना सारा जीतने जरा कमेंट्स में अपनी विनिंग भी बता ही देना जनाब। और अब ग्राउंड की बात करते हैं। देखो इस मैदान पे एवरेज स्कोर, हाईएस्ट टोटल सब भूल जाओ, सब कुछ भूल जाओ, एक चीज देख लो, पिचहत्तर मैच में चेज हुआ है इकतालीस बार और तैंतीस बार डिफेंड हुआ है। पिछले कुछ मैच बताता हूं इस मैदान पे जो खेले गए हैं। सीएसके एक सौ पैंसठ रन बना पाई थी और सनराइजर्स हैदराबाद ने एक सौ छियासठ रन ठोक दिए थे अट्ठारह पॉइंट एक ओवर में। यह था यहां पे लेटेस्ट मैच। टोटल विकेट्स गिरे थे नौ, सिर्फ नौ विकेट गिरे थे। आप देखिए सीएसके ने एक सौ पैंसठ ही बनाए, पांच विकेट के नुकसान पे, ये थोड़ी आ, हैरान कर देने वाली बात है। पांच विकेट लेके गए थे पेसर्स उन नौ विकेटों में से, और स्पिनर को मिले थे चार, और वो जो स्पिनर विकेट लेके गए थे वो सेकंड इनिंग में लेके गए थे। फिर हम आते हैं सत्ताईस मार्च वाले मैच पे, जब सनराइजर्स हैदराबाद दो सौ सतहत्तर रन बना देती है और एमआई की टीम दो सौ छियालीस रन बनाती है पांच विकेट के नुकसान पे। टोटल सिर्फ और सिर्फ आठ विकेट गिरते हैं पूरे मैच में, जहां पांच सौ से ज्यादा स्कोर बना है उसमें आठ विकेट गिरे हैं। तो आप समझ जाइए कितनी करारी, कितनी प्यारी बैटिंग विकेट है। और आप देखिए यहाँ पे नौ विकेट, मतलब 240 गेंदों के गेम में अगर सिर्फ 9 विकेटें गिर रही हैं, 240 गेंदों में अगर सिर्फ 8 विकेटें गिर रही हैं, मतलब आठ बार, आठ बार ही आउट करने में कामयाब हुए हैं। इसको इस तरीके से आंकिए कि कितनी प्यारी बैटिंग विकेट है। और आप देखिए 6 विकेट पेसर्स लेके जाते हैं, स्पिनर लेके जाते हैं 2। इसका मतलब है कोई पेसर स्पिनर को फायदा नहीं है, बस जिसकी ताल बैठ गई बैठ गई, वो विकेट ले गया। अब आप एक और चीज देखिए, फिर से लगभग 236 गेंदों का गेम होता है और 7 विकेट ही गिर पाते हैं। एक टीम बनाती है 186, आरसीबी बनाती है 187, लेकिन ये थोड़ा पुराना हो गया, ये नया नहीं है। और स्पिनर लेके जाते हैं 5 विकेट, 3 लेके जाते हैं स्पिनर, सॉरी फास्टर लेके जाते हैं 5। अब आप देखिए आपके पास चीयर करने के लिए क्या है, आरसीबी इसी मैदान पे पिछले गेम को चेस करके आई थी, तो आरसीबी आज कर सकती है नहीं, हैदराबाद से थोड़ा तो बदला ले ही सकते हैं। हैदराबाद का जो लाइनअप है बहुत बदतमीज लौंडे हैं यहाँ पे, सिर्फ और सिर्फ मार काट में विश्वास करते हैं। इनके लिए 10 ओवर का गेम कराया जाए, इन लोगों को सिर्फ 10 ओवर खिलाया जाए, जितना ब्रूटली ये मारते हैं ना। ट्रेविस हेड और इंडियन लड़का, खैर खुशी होती है, अभिषेक शर्मा, ये आते हैं बॉलर्स के साथ बदतमीजी करते हैं, गलियों के जो लौंडे होते हैं गले में रुमाल बांध के घूमते हैं, पट टपरी मार देते हैं अच्छे अच्छे स्कॉलर बच्चों को। ये वो लड़के हैं जो आते हैं, मोलेस्टेशन करते हैं, चीर फाड़ करते हैं और निकल जाते हैं। फिर आता है एक सोबर लड़का जो इनकी क्लास में टॉपर है, एडन मार्करम, आता है, ये थोड़ा अच्छे से बातचीत करते हैं। नीतीश रेड्डी भी अब इनकी संगत में बिगड़ चुके हैं, बिल्कुल ज्यादा बिगड़ चुके हैं। पिछले मैच में इन्होंने भी बदतमीजी करी है, बॉलिंग से भी बैटिंग से भी। हेनरी क्लासेन, और बदतमीजी की शुरुआत में हैदराबाद की तरफ से अगर सबसे जो होते हैं ना बैक बेंचर, विकेट के पीछे से जो सबसे शुरुआत करते हैं क्लासेन साहब, अब्दुल समद। फिर आते हैं शहबाज, शहबाज भी इन बदतमीजियों में शामिल हो चुके हैं और पिछले मैच में बहुत ताबड़तोड़ चीरफाड़ मचा के आए हैं। पैट कमिंस है इनके लीडर, जिन्होंने एक बार ठान लिया कि सबको चुप कराना है। फिर आते हैं भूवी, हमारे प्यारे से सबसे प्यारे स्टूडेंट इंडिया की तरफ से, मयंक मार्कंडे और हैं नटराजन। ये है कंप्लीट हैदराबाद की बदतमीजों वाली टीम। कैसा खेलते हैं अभी तक, कैसा खेल रहे हैं सब जानते हैं, छोड़ो वो तो मैं बताऊंगा भी नहीं। केकेआर से हारे, एमआई से जीते, गुजरात से हारे, फिर इनका परचम लहरा दो। सीएसके, पंजाब, आरसीबी, इस मैच पे थोड़ा ज्यादा ध्यान रखना और इस मैच पे थोड़ा ज्यादा ध्यान रखना, क्योंकि ये हैदराबाद में खेले गए हैं और मुंबई के खिलाफ भी इसी मैदान पे मैच हुआ था। ये तीन बड़े ध्यान से सुनने हैं। और अभी दिल्ली को दिल्ली में मार के आए हैं। शुरुआत करी जाए, ट्रेविस हेड को जब से बुलाया इन्होंने शुरुआत कर दी 62 रन, 19 रन, 31, 21, 102, 89, 200 200 के स्ट्राइक रेट, 250 250 के स्ट्राइक रेट, रन आ रहे, छक्के लग रहे, रोक ही नहीं पा रहा है कोई नहीं। अभिषेक शर्मा शांत स्वभाव के होते थे, लेकिन जब से यूवी पाजी के अंडर गए हैं बिगाड़ दिया जट ने। अभिषेक शर्मा बत्तीस, तिरसठ, उनतीस, सैंतीस, सोलह, चौंतीस, छियालीस और सारे ताबड़तोड़ पारियां हैं। मार्करम अठारह, बयालीस, सत्रह, पचास, जीरो, बत्तीस, एक, थोड़ी अच्छे से कर रहे हैं चीजें। क्लासेन तिरसठ, अस्सी, चौबीस, दस, नौ, सड़सठ, पिछले मैच में पंद्रह रन। नीतीश रेड्डी चौदह रन शरीफ थे, उसके बाद बिगड़ गए। चौसठ रन एक विकेट पिछले मैच में, सैंतीस रन और दो विकेट ले गए। फिर आते शहबाज सोलह रन एक विकेट, बाईस रन एक विकेट, अठारह रन एक विकेट, चौदह run zero wicket, zero wicket. पिछले मैच में पता नहीं क्या हुआ, फिफ्टी नाइन रन पर बॉलिंग में मार खा गए थे। अब्दुल समद पंद्रह, उनतीस, पच्चीस, सैंतीस, तेरह। फिर हम आ जाते हैं पैट कमिंस की तरफ, एक विकेट इधर, दो विकेट इधर, एक विकेट इधर, एक, एक, तीन। और पिछले मैच में आपको याद होगा मैंने ड्रॉप किया था और हंड्रेड परसेंट विन रेट मारा था दिल्ली और हैदराबाद वाले मैच में। यही रीजन था मेरे जीतने का, पैट कमिंस को ड्रॉप करके। फिर आते हैं वॉशिंगटन सुंदर, <laughs> बहुत सुंदर तरीके से इन्हें पिछले मैच में मार पड़ी है, दो ओवर में छियालीस रन खाए हैं, एक विकेट मिला है। जेक फ्रेजर मैकगर्क ने खोल ही दिया था इनको। भुवी जीरो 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 एक दो जीरो, और पिछले मैच में इनका स्पेल बहुत अच्छा था, चार ओवर में से तैंतीस रन दिए थे, बहुत इकोनॉमिकल साबित हुए थे। नट्टू तीन विकेट एक विकेट, एक विकेट एक विकेट, चार विकेट पिछले मैच में, और क्या गजब की वापसी करी है नट्टू ने। मार्कंडे दो जीरो एक जीरो दो, और पिछले मैच में भी दो विकेट लेके गए थे। अब यहाँ पे आ जाइए, आपको पावर प्ले में भुवी, नटराजन और डेथ में कमिंस के साथ ये तीनों ही दिखने वाले हैं। नीतीश रेड्डी कभी-कभी मिडल ओवर्स कराने लग जाते हैं जब मार्कंडे या फिर शहबाज के ओवर इन्हें काटने हो। इस तरीके से ये टीम खेल रही है और ये मिडल ओवर्स में ही आपको दिखेंगे। अब हम बात करते हैं कैसा खेलते हैं इस मैदान पे, कैसा खेलते हैं आरसीबी के खिलाफ। एक मैच जो खेले थे ट्रेविस हेड, उसमें शतक जड़ा था, एक सौ दो रन की पारी, आपको याद होगा, बहुत मारा था यार। तीन मैच में एक सौ तेईस रन, इकतालीस की एवरेज है ट्रेविस हेड की इस स्टेडियम पे, और आठ मैच में तेईस की एवरेज, एक सौ छियासठ रन अभिषेक शर्मा के भी हैं इस मैदान पे। दस मैच में एक सौ चालीस रन, दो विकेट हो चुके हैं और आ चुके हैं मैन इन फॉर्म, जो कि मुझे अच्छा भी लग रहा है यार। इंडियन टैलेंट देख के किसको खुशी नहीं होती। एडन मार्करम एक मैच में सत्ताईस रन, आठ मैच में दो सौ इकतालीस रन, चालीस की एवरेज इस मैदान पे। पता नहीं मुझे क्यों लग रहा है आज ये इस मैच के की प्लेयर साबित होंगे, मतलब अच्छा परफॉर्म करके जाएंगे। नीतीश रेड्डी दो मैच में विकेटलेस गए हैं आरसीबी के खिलाफ, और इस मैदान पे अच्छे खासे इनके रन हैं, बहुत ज्यादा, चौदह रन ही है। एनरिक क्लासेन तीन मैच दो सौ तीन रन, सड़सठ की एवरेज। अगर आप देखें आरसीबी को सबसे ज्यादा कौन मारता है तो ये बंदा मारता है आपकी स्क्रीन वाला। आठ मैच में तीन सौ चवालीस रन, अड़सठ की एवरेज है हेनरिक क्लासेन की इस मैदान की, आप देख रहे हैं। अब्दुल समद सात मैच में निन्यानवे रन, छह मैच में अड़तीस रन इस मैदान पे। देखो क्लासेन, मार्करम, इन दोनों से मुझे आज ज्यादा उम्मीद है, अगर मैं सच बताऊं, ओपनर से ज्यादा। अभिषेक शर्मा और हेड की अगर मैं बात करूं उनसे भी ज्यादा उम्मीद है मैं क्लासेन और मार्करम से रखता हूं और मुझे लगता है आज ये दोनों अच्छा करके जाएंगे। शहबाज अहमद एक्स आरसीबीएन, एक मैच में जीरो विकेट, इस मैदान पर अठारह रन तीन विकेट ही अपने नाम कर चुके हैं और बैटिंग में भी ये थोड़े धाराशाही साबित हो रहे हैं, जैसे मैंने आपको पिछले मैच में इनकी बैटिंग दिखाई। पैट कमिंस आठ मैच में चौबीस रन एक विकेट अपने नाम और ग्यारह विकेट अपने नाम और इस मैदान पे छह मैच में पांच विकेट। अच्छी बॉलिंग करते हैं ये जब भी आरसीबी के खिलाफ आते हैं। भुवी के जो मैचेस हैं वो तेईस हैं, अट्ठारह विकेट है, लेकिन भुवी इकोनॉमिकल साबित होते हैं, मतलब रन्स कम देते हैं। इस मैदान पे इनके चवालीस विकेट हैं और बहुत टाइम से ये हैदराबाद के लिए खेल रहे हैं और अच्छा भी कर रहे हैं। चार मैच में पांच विकेट मयंक मार्कंडे, अगर आपको याद हो पिछले मैच में ही इन्होंने शायद विराट कोहली को भी बोल्ड लगाया था। आठ मैच में दस विकेट है इस मैदान पे, तो मार्कंडे मिडल ओवर्स के फेस में आके ना एक अच्छा फायदा देते हैं अपनी टीम को। नौ मैच में दस विकेट है नटराजन जी के, आठ मैच में आठ विकेट है इस मैदान पे। अब हम बात करते हैं एक ऐसी टीम की जो इस साल कप नाम दे करते करते बच्चे बड़े हो गए होंगे अब तो आप लोगों के। फैफ डुप्लेसिस, विराट कोहली दोनों ओपनर्स हैं और मैं क्या कह रहा हूं, इस साल कप नाम दे, मैं भी बोलता हूं कि इस बार तो आरसीबी जीत सकती है, जीतती नहीं है यार, ना दिल्ली जीतती है ना RCB, we are same bro. Rajat Patidar जिन्होंने पिछले मैच में कुछ जौहर दिखाए थे, Will Jacks मेरे पिछले मैच के डिफरेंशियल पिक और मेरे कैप्टन जिन्होंने मुझे हंड्रेड परसेंट विन रेट दिया था, दिल खुश कर दिया था। फिर आते कैमरून ग्रीन, उसके बाद आते महिपाल लोमरोर, डी के पोपा जिनकी फॉर्म ऊपर नीचे होती रहती है। अब डी के पोपा जी समझ जाइए, पिछले मैच में ऋषभ पंत ने रन मार दिए, डी के पोपा की जगह नहीं बनती है। कर्ण शर्मा, यश दयाल, लॉकी फर्ग्यूसन, मोहम्मद सिराज, ये बॉलर देख के हर कोई घबरा जाता है आरसीबी का फैन, ना कि कोई बैट्समैन। इस चीज का ध्यान रखना, मुंह में पानी आता है इन लोगों को देख के, बैट्समैन को। आरसीबी ले दे के बेचारी एक मैच जीती पंजाब के खिलाफ, एसआरएच के खिलाफ जब लास्ट टाइम भिड़े थे बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा क्रेजी हो गया था इस मैच में। आइए देखते हैं इनकी परफॉर्मेंस। विराट कोहली इक्कीस, सतहत्तर, तिरासी, बाईस, एक सौ तेरह, तीन, बयालीस, अठारह, बस यही सब देख के अच्छा लगता है विराट कोहली के लिए। और पिछले मैच में जो ये आउट दिए गए, दिल रोया के अकबर आई, किसी से अब क्या कहना, अरे नो बॉल पे तो आउट दे, दे रहे हो तुम लोग, इससे ज्यादा क्या बदतमीजी करोगे। फिर आते हैं ड्यूप्लेसिस पे पैंतीस, तीन, आठ, उन्नीस, चवालीस, इकसठ, बासठ और सात रन पिछले मैच में। मुझे लगता है अब ड्यूप्लेसिस की फॉर्म आने लगी है और आज के मैच में आपको ड्यूप्लेसिस विराट कोहली शो देखने के लिए मिलेगा, पक्की बात है। सीट बेल्ट बांध लेना। Will Jacks जब से आए हैं आठ रन एक विकेट, इस मैच में रन आउट हुए थे सात रन पे और पिछले मैच में ताबड़तोड़ पचपन रन मिचेल स्टार्क को खूब मारा था और आरसीबी को बहुत अच्छी पोजीशन में लेके आए। रजत पाटीदार जीरो, अठारह, तीन, उनतीस, पचास, नौ, बावन, पिछले मैच में रजत पाटीदार भी फॉर्म में थे। Green अठारह रन दो विकेट, तीन रन जीरो विकेट, तैंतीस run zero wicket, नौ रन जीरो विकेट, पांच रन जीरो विकेट, पिछले मैच में चार ओवर पूरे फेंके, दो विकेट लेके गए। अच्छा एक और गलती क्या थी, फिर से फिर से कैप्टनसी फॉल्ट, Will Jacks को ओवर नहीं दिया और ग्रीन से पूरे करा लिए गए। जब आपके बॉलर मार खा रहे हैं तो जैक्स को बॉलिंग कराइए, सामने कितने सारे लेफ्टी बैटिंग कर रहे थे।
प्रभु देसाई पिछले मैच में आए, पूरे 24 रन बनाए और अच्छे 24 रन थे, सच बता रहा हूं। लोमरोड 17 33 0 19 4, डी के पोपा 38 28 20 4 53 83 25, कर्ण शर्मा एक विकेट इधर और 0 विकेट इधर, पर 20 रन। और याद होगा मिचेल स्टार्क के साथ कितना घरेलू बर्ताव किया गया था कि लगभग एक साइड मैच कर ही दिया था कर्ण शर्मा ने और दो गेंद में 3 रन नहीं बन पाए। सिराज 0 2 0 1 1 0 और पिछले मैच में एक wicket. Same goes for Lockie Ferguson, जब आए थे तो बहुत मार पड़ी, 4 ओवर में 52 रन, पिछले मैच में एक विकेट भी इन्होंने अपने नाम किया था। यश दयाल 2, मेरे पिछले मैच के डिफरेंशियल पिक, मैंने यश दयाल को पिक किया था पैट कमिंस की जगह और 2 विकेट भी ली, एक कैच भी ली, मेरे को मैच विनिंग परफॉर्मेंस दे दी। एक विकेट इधर, एक विकेट इधर, एक विकेट इधर, एक विकेट इधर, एक विकेट इधर। यश दयाल रेगुलरली विकेट ले रहे हैं, जो अच्छी बात है, और रेगुलरली मार भी खा रहे हैं। डेथ में आपको यश दयाल, लॉकी फर्ग्यूसन, सिराज दिखेंगे पावर प्ले मिला के। मिडल ओवर्स में आपको कर्ण शर्मा दिख जाएंगे कैमरून ग्रीन के साथ। बस यही पिछली बार 5 बॉलिंग इन्होंने यूज करी। हैदराबाद के खिलाफ अगर आप देखेंगे फैफ का बल्ला सर चढ़ के बोलता है, 18 मैच में 36 के एवरेज से 546 रन। वहीं अगर आप देखेंगे इस मैदान पे तो 8 मैच में इनकी 35 के एवरेज 276 रन है। तो मैदान पे भी और हेड टू हेड में भी दोनों अच्छे रिकॉर्ड है। लेकिन विराट कोहली जब इस मैदान पे आते हैं तो आपने एक शतक भी देखा होगा, 12 मैच में 592 रन, 60 की एवरेज, और इस मैदान पे 35 की एवरेज 23 मैचेस में। क्या गजब है हेड टू हेड में। 2 मैच 57 रन रजत पाटीदार के हैं। वहीं विल जैक जो एक मैच खेले थे 7 रन ही बना पाए थे। इस मैच में ये रन आउट हुए थे जितना मुझे याद है, एकदम धप्पे में उंगली लग गई थी, सामने से शॉट लगा था जब जाके रन आउट हो गए थे। 2 मैच में 164 रन, एक विकेट है कैमरून ग्रीन के। इस मैदान पे 2 मैच में 116 रन, एक विकेट। तो कैमरून ग्रीन इस मैदान पे भी और हेड टू हेड में भी बहुत ज्यादा अच्छा खेलते हैं हैदराबाद के खिलाफ। महिपाल लोमरोर 5 मैच 59 रन, एक विकेट, इस मैदान पे कभी आई नहीं। मैं आज कह सकता हूं कि मुझे 1 2 3 इन 3 प्लेयर से बहुत ज्यादा उम्मीदें हैं और यही लव ट्रायंगल बना सकते हैं आरसीबी वालों के लिए। होना चाहिए आज उलटफेर, वक्त है, इंतजार कर रहे हैं हम भी ये चीज होने का। डीके पोपा 23 मैच में 23 की एवरेज 412 रन, इस मैदान पे 14 मैच 100 रन है इनके। और वहीं अगर आप देखेंगे कर्ण शर्मा 6 मैच में 5 विकेट, 20 मैच में 12 विकेट इस मैदान पे, और ये पहले सनराइजर्स हैदराबाद के लिए भी शायद खेल चुके हैं, जब भी इतना मैचेस का एक्सपीरियंस है। यश दयाल 6 में 5, 20 में 12 इस मैदान पे, ये भी कुछ खास नहीं करते हैं। लॉकी फर्ग्यूसन, आ, ना ना ना, यश दयाल के 20 मैच नहीं है यहाँ पे, गलत है ये। यश दयाल पहला या दूसरा मैच खेलेंगे इस मैदान पे। लॉकी फर्ग्यूसन के 6 में 5, इस मैदान पे जब लास्ट टाइम उतरे थे तो 0 विकेट थे, शायद केकेआर की तरफ से उतरे थे इस मैदान पे। 10 मैच में 9 विकेट मोहम्मद सिराज के और 6 मैच में 8 विकेट इस मैदान पे। सिराज के लिए शायद होम ग्राउंड भी हो सकता है क्योंकि इस पिच पे बहुत ज्यादा खेले हैं, इनको समझ आती है यहाँ की, तो सिराज एक अच्छे बॉलर हो सकते हैं इस मैच के लिए। जब लास्ट टाइम भिड़े थे 200 सतासी रन बनाए थे सनराइजर्स हैदराबाद ने। अभिषेक शर्मा चौंतीस रन, ट्रेविस हेड इकतालीस गेंद में 102 रन और आठ छक्के। फिर क्लासेन ने भी शुरू कर दिया, इकतीस गेंद में सड़सठ रन, सात छक्के, दो छक्के मार्करम बत्तीस रन, तीन छक्के अब्दुल समद सैंतीस रन सिर्फ दस गेंदों में। विकेट लेने वाले बॉलर ले दे के जो लेके गए थे, एक टोपले दो लौकी, एक तेरा दो मेरा, ये चेस करने आते हैं। अच्छा शुरुआत मिलती है बयालीस बासठ की, पावर प्ले अच्छा हो जाता है, आरसीबी वालों के उम्मीदें जग जाती हैं। फिर Will Jacks सात रन, देखो रन आउट, जयदेव उनदकट का हाथ लगा था, मुझे याद आ गया। नौ रन रजत पाटीदार, जीरो चौहान, बस ये तीन फ्लॉप मैच को थोड़ा दबा गए। तिरासी रन सिर्फ पैंतीस गेंदों में मारे डीके पोपा ने, और फिर उन्नीस रन लोमरोर के, अनुज रावत के चौदह में पच्चीस और दो में एक थे विजय कुमार वैशाख के। हैदराबाद की तरफ से जो विकेट लेके गए थे वो लड़के थे पैट कमिंस, जिन्होंने लिए तीन, दो मार्कंडे जी ने इंपैक्ट प्लेयर के तौर पे आए थे, ये भी मैं आपको बता देता हूं, और एक मिला था नटराजन को। ये हुआ था इस मैच में, और एक तरफा हमने आपने बहुत कमाई करी थी। अगर आप देखेंगे टॉप परफॉर्मर्स वेन्यू और हेड टू हेड में कौन होते हैं हैदराबाद की तरफ से, देखो इस मैदान पे Travis Head, Klaasen, Pat Cummins, इन तीनों, ये तीन ऐसे बंदे हैं जिनके हेड टू हेड और वेन्यू रिकॉर्ड्स बहुत ज्यादा अच्छे हैं, काफी ज्यादा अच्छे हैं। और वहीं जब आप आगे चलते हैं इनकी तरफ से मैंने आपको बोला ग्रीन, विराट, फैफ, हाँ मुझे इन तीनों से वैसे उम्मीदें भी हैं, तो बिल्कुल सही स्टैट्स हैं, एकदम परफेक्ट है। आप देख सकते हैं कैसे कैसे इस मैदान पे भी और हेड टू हेड में भी चलते हैं। ये छह लड़के आपके ग्रैंड लीग में भी बहुत ज्यादा काम आएंगे। क्लियर? चलो, जिसने अभी तक नहीं करा है सब्सक्राइब, सब्सक्राइब कर दीजिए, इतना मजा बना रखा है, कॉमेडी चल रही है, फुल मौसम बना हुआ है, मैच में कमाई चल रही है, इसको बोलते हैं परफेक्ट जिंदगी। और उसको और परफेक्ट बनाने के लिए, आपकी जिंदगी में चार चांद लगाने के लिए आ गया हूं मैं। सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, साथ ही साथ वीडियो को लाइक कर देना, क्योंकि वो और ज्यादा अच्छा लगता है देखने के लिए। ठीक है, लाइक कर दिया। अब जब लाइक कर ही दिया है तो क्यों ना सवाल भी आपसे पूछ लूं। महिंद्रा एक्सयूवी चमचमाती अगर आपको चाहिए अपने घर पे, एक लाख मेगा गिव अवे का आंसर देना है सही, और पचासवें मैच में ले जाइए, ले जाइए, ले जाइए। सवाल क्या रहने वाला है आज का? आज आपको सिर्फ एक सवाल का जवाब देना है, क्योंकि ये जो पिच है बॉलर के लिए एकदम डेड पिच है। आज आपको बताना है कौन होगा सबसे बेस्ट बॉलर, उसका स्पेल क्या होगा और कितने पॉइंट्स देगा MyMaster11 पर। और ये तुक्के वाले जवाब होते हैं, ये मैं आपको बता देता हूं। जिसका तुक्का सही हो जाता है वो ले जाता है तीन में से तैंतीस हजार तीन सौ तैंतीस रुपए की धनराशि। चलिए, मुझे लगता है कि आज सबसे बेस्ट स्पेल किसका हो सकता है? मोहम्मद सिराज करना चाहिए, बहुत टाइम से नहीं किया। मैं हमेशा आउट ऑफ द बॉक्स चीजें करता हूं, जब ही तो इतना कमा लेता हूं। और सिराज का स्पेल रहेगा चार ओवर में उनतीस रन तीन विकेट। चलो MyMaster11 के पॉइंट हटा दो, थोड़ा आसान कर देता हूं, बस यही दो चीज बता दो, ये तो अब और आसान हो गया। अब तो इसमें कम से कम दस बीस लकी विनर्स बनेंगे। जिन तीन का पहले होगा उनको मिलेगा पैसा, समझ गए, समझ गए। फैंस अटेंडेंस टाइम, आज मैं आरसीबी के लिए दिल बनाने वाला हूं, क्योंकि इस साल कप नामदे तो नहीं हो पाया, पर आज के मैच में मुझे लगता है आरसीबी घमासान मचा देगी, घमासान, क्लियर बोल रहा हूं, तगड़ा तगड़ा घमासान मचाएगी आरसीबी आज वाले मैच में। मचाना चाहिए यार, करना चाहिए, करेगा इंडिया, बढ़ेगा इंडिया। और अगर आप हैं ऑरेंज आर्मी, अगर आप हैं सनराइजर्स हैदराबाद के फैन, तो एक ऑरेंज हर्ट कमेंट्स में डाल दीजिए बिरयानी वर्सेस डोसा, डोसा है ना बेंगलोर साउथ साइड का, तो बिरयानी वर्सेस डोसा तो हो जाए। मैचअप्स की बात करी जाए, हैदराबाद के बैट्समैन किससे परेशान होते हैं? देखो वैसे तो किससे परेशान नहीं होते, इनसे तो बॉलर ही परेशान होते हैं, लेकिन स्टिल मैचअप्स तो देखने पड़ेंगे। सिराज वर्सेस ट्रेविस हेड, इक्यावन गेंद बहत्तर रन दो विकेट। एडन मार्करम अल्जारी की सत्रह गेंद सत्ताईस रन एक बार आउट हुए। दयाल साहब की तेरह गेंद तेरह रन एक बार आउट हुए। अभिषेक शर्मा ग्लेन मैक्सवेल की तीन गेंद में एक बार आउट हो गए थे। यश दयाल की सत्रह गेंद चौबीस रन एक बार आउट हुए। हेनरिक क्लासेन मोहम्मद सिराज की सोलह गेंदे अट्ठाईस रन और दो बार आउट हुए हैं। वहीं अल्जारी की तीस गेंदों में दो बार आउट हुए हेनरिक क्लासेन, और ये खेलते भी नहीं है, भूल जाइए। राहुल त्रिपाठी ये तो आएंगे ही नहीं मैच में, जाने देते हैं, इनकी बात भी क्यों करनी। आरसीबी के बल्लेबाज फैफ डुप्लेसिस को पैट कमिंस ने तीन बार आउट किया है, लेकिन इन्होंने मारा भी बहुत है, पचानवे रन मारे। जयदेव उनदकट की तो तैंतीस गेंद में सत्तर बना रखे हैं फैफ ने और दो बार आउट हुए। नटराजन की सोलह गेंद बीस रन एक बार आउट हुए। विराट कोहली भुवनेश्वर कुमार की इक्यासी गेंद एक सौ नौ रन चार बार आउट हुए और भुवनेश्वर ने काफी परेशान किया है विराट को। मार्को येंसन खेलेंगे नहीं, बट फिर भी एक विकेट ले जा चुके हैं। पैट कमिंस की इकतालीस गेंदे पचास रन एक बार आउट हुए। ग्लेन मैक्सवेल ने भुवनेश्वर को मारा भी नहीं और दो बार अपना विकेट भी दिया। पैट कमिंस को एक बार और तीन बार नटराजन के आगे शिकार बने हैं, तो किसी के आगे कोई बड़ी परफॉर्मेंस नहीं है। डीके पोपा ने भुवी को बहुत मारा, सत्तावन गेंद में चौहत्तर एक बार आउट हुए और पैट कमिंस की गेंद पे भी एक बार ये आउट हो चुके हैं। हालांकि नटराजन की बॉल पे भी आउट हुए पिछले ही मैच में। की प्लेयर्स की तरफ चले, चलो एक मिनट, ये क्या था, चैलेंजर्स, हाँ ठीक है। की players Pat Cummins, Pat Cummins हमेशा हैदराबाद की तरफ से अच्छा करते हैं और आरसीबी के खिलाफ विकेट लेते हैं। पिछले मैच में मैंने ड्रॉप किया था, आपको भी कहा था ड्रॉप कर दो, लेकिन इस मैच में मैं ही कहूंगा कि अगर फर्स्ट बॉलिंग कर रही है हैदराबाद तो ड्रॉप करने की सोचना भी मत। विराट कोहली के बल्ले से आज आतिशी पारी नजर आ रही है। पिछले मैच में एक किलस गए थे, उस किलस की भरपाई करने मुझे लगता है आज विराट का पूरा आपको विराट रूप देखने के लिए मिलने वाला है। साथ ही साथ मुझे लगता है Will Jack थोड़ी थोड़ी बॉलिंग भी करा सकते हैं इस मैच में, ट्रेविस हेड को, अभिषेक शर्मा को, और अगर शहबाज भी बैटिंग पे आते हैं उस टाइम करानी चाहिए। टैक्टिकल चेंज होगा, पिछले मैच में बैटिंग बहुत अच्छी करी, ये करते हैं तो ये डेफिनेटली एक की प्लेयर बन जाते हैं। और अगले प्लेयर आते हैं कैमरून ग्रीन। अगर आप देखेंगे दो मैच में एक सौ चौसठ रन एक विकेट, इस मैदान पे बहुत शानदार इनका बैटिंग रिकॉर्ड बॉलिंग रिकॉर्ड है और ये बॉलिंग बैटिंग दोनों कर रहे हैं, जिस वजह से मुझे लगता है कैमरून ग्रीन आज बन जाते हैं एक बहुत ही अच्छे की प्लेयर।
दूसरे आते हैं हेनरिक क्लासेन, मतलब हैदराबाद की तरफ से जो दूसरे की प्लेयर होते हैं वो हेनरिक क्लासेन है। मुझे लगता है अगर आज टॉप ऑर्डर फ्लॉप होता है तो हेनरिक क्लासेन एक अच्छी पारी दिखा के आपको खुश कर देंगे। सड़सठ अड़सठ ये है इनकी एवरेज मैदान और हेड टू हेड में। फिर आते हैं सीधा सीवीसी ऑप्शन में। मुझे लगता है आज आरसीबी की तरफ से ही निकलना चाहिए सीवीसी, जिसमें मैं सबसे ज्यादा चेज में बैक करूंगा विराट कोहली पे, और फर्स्ट बॉलिंग भी करेगी तो कैमरून ग्रीन भी मुझे लगता है बहुत अच्छे कैप्टन ऑप्शन होंगे। फर्स्ट बैटिंग करेगी तो मैं कैप्टन बनाने जाऊंगा अपना फैफ डुप्लेसिस को, ये चीजें बड़ी काम आएंगी। वीसी में Will Jack अच्छे ऑप्शन है, लेकिन जब भी जब ये बॉलिंग कराते हैं, हेड से डरना बनता है तो कुछ टीमों में वीसी तो बनाना ही पड़ेगा। और हेनरिक क्लासेन जो सबसे मुझे लगता है अच्छे रिस्की प्लस सेफ। अब आप कहोगे रिस्की प्लस सेफ क्या होता है भाई? रिस्की प्लस सेफ क्या होगा? रिस्की हेड और अभिषेक शर्मा में से किसी को ड्रॉप करके आप वीसी अगर इन्हें बना रहे हैं तो आपने एक रिस्क लिया, पर सेफ हो गए किस वजह से? क्योंकि इनकी एवरेज बहुत अच्छी है दोनों जगह, तो रिस्की प्लस सेफ ये है मेरे आज CVC option. Head to head में तेरह मैच जीती है सनराइजर्स हैदराबाद और पिछला मैच जीत के भी आई है, और दस जीती है रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर। आज दोनों तरफ से कौन चलेंगे उनके नाम Markram, Heinrich Klaasen, Pat Cummins और टी नटराजन, ये अच्छा करके जा सकते हैं। नीतीश रेड्डी भी मुझे लगता है एवरेज परफॉर्म कर जाएंगे इस मैच में। लेकिन आरसीबी की तरफ से फैफ, विराट और कैमरून ग्रीन से मुझे बहुत ज्यादा उम्मीदें हैं। बॉलिंग में मुझे मोहम्मद सिराज, यश दयाल और लॉकी फर्ग्यूसन, इन तीनों की जो तिगड़ी है ना वो आज ठीक ठाक परफॉर्म करके चली जाएगी, क्योंकि देखो बड़े प्लेयर्स तो हैं, चाहे हम कितनी भी उतारे इनकी। और मैच विनर मुझे लगता है आज हवा का रुख बदल जाएगा और मैच विनिंग पोजीशन में आ जाएगी रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर की टीम। अभी तक जिसने नहीं करा है सब्सक्राइब, सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि सब्सक्राइब करेंगे तो बहुत फायदा होगा। मेगा गिव अवे तो मैंने आपसे सवाल पूछ लिया, अगर नहीं लिया है इसमें पार्टिसिपेशन तो अब भी कमेंट करना शुरू कर दो। सवाल क्या पूछा है जाके देख लो कहां पूछा है मैंने। अब हम चलते हैं हमारी स्मॉल लीग टीम की तरफ, मतलब कहां पे, MyMaster11 की तरफ, जहां पे हमने लगातार हंड्रेड परसेंट विन रेट की झड़ी लगा रखी है, मौसम बना रखा है और नॉन स्टॉप सबको मारे जा रहे हैं, है कि नहीं? बिल्कुल सही। तो डाउनलोड कीजिए MyMaster11, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाला हुआ है, कमेंट सेक्शन में मैंने कमेंट पिन किया हुआ है, और फिर देखिए अपनी कमाई। सनराइजर्स हैदराबाद आरसीबी टीम बनाते हैं। चलो टीम बनाते हुए मैं देखता हूं हेनरिक क्लासेन को अपनी कीपिंग ऑप्शन में रखता हूं, क्योंकि ये एक बैटिंग ग्राउंड है तो बैट्समैन ज्यादा भरेंगे। टैक्टिकल, फैफ, हेड, शर्मा और कौन है भाई? कोई नहीं है, चार ही हो गए। ऑलराउंडर में तो है मैक्सवेल तो नहीं खेलते, मार्करम, जैक्स, ग्रीन तीनों रख लिए, और कोई है नहीं है। चार चार आठ, तीन बॉलर से बहुत है क्योंकि ये तो डेथ है बॉलर की। पैट कमिंस रख रहा हूं, दयाल, दयाल या सिराज, सिराज में थोड़ा हम रिस्क ले सकते हैं, और जो भी टीम पहले बॉलिंग कर रही होगी डाल देंगे उसका बॉलर, जैसे यश दयाल को डाल देंगे अगर कर रहे होंगे, और ये कर रहे होंगे तो नटराजन को डाल देंगे। सीवीसी क्लियरली मेरे कैमरून ग्रीन, विराट कोहली, C V C, no other choice, no other choice. यही मेरे सीवीसी रहेंगे, आप चाहें तो इन्हें इंटरचेंज भी कर सकते हैं और मैच जीतने के बाद अगर पैसा हमारा तो इंटरकोर्स भी कर सकते हैं। तो ठीक है, चलो अगर कोई चेंज होगा टेलीग्राम चैनल पे जरूर बताऊंगा, टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना। और साथ ही साथ एक और चीज मैं बता रहा हूँ, वीडियो को लाइक कर देना, बहुत जरूरी है, बहुत ज्यादा जरूरी है। फिर हम मिलते हैं इस मैच के टॉस के बाद।